इन असोसियेशन विथ कुटूंब आप कडल हो नई तकनीक हो या फिर कोई नया जुगार सब कुछ सबसे पहले वाटसेप पर आता है लोग भरोसा भी आसानी से कर लेते हैं वैसे स्मार्टपून से जुड़ी कालतनिक कथाओं से वाटसेप पर मिलती है ये भी पूरी तरह से सच नहीं है इसमें गली चौराहे पर ह आ गया है मतलब अब आपको टुमब आप पर भी जुड़ सकते हैं दी ललन टॉप कम्यूनिटी से जहां आपको मिलेंगी आपकी पसंदीदा खबरें वीडियो डेली शोस साथ में सीधे सीधे अपनी बात रखने का मौका भी सदस्य बनने के लिए डिस्क्रिप्शन में द आप मान लीजिए 100MB का है और 3G में एक मिनट में डाउनलोड हो रहा है और 4G में 30 सेकंड में तो डेटा तो 100MB ही डाउनलोड हुआ बस समय इसमें कम लगा 4G या 3G तकनीक का स्तरह और डेटा खपत का माबदन इसे ऐसे समझें किसी सामान को खरीदने के लिए 1000 रुपए चाहिए चाहे आप 10 रुपए के 100 नोट खर्च किये या 100 के 10 नोट दोनों में खर्चा सेम होगा दूसरा मित जो बहुत प्रचलित है वो है कि स्मार्टफोन से कैंसर होता है पहले मोबाइल टावर से कैंसर होने की बाद पहली फिर स्मार्टफोन से मोबाइल टावर को लेकर तो सरकार को भी स्थती साफ करनी पड़ी स्मार्टपोन को लेकर भी कई बार सफाई दी जा चुकी है सार, वाल्यू नाम की एक चीज होती है जिससे घुजर कर ही कोई फोन आप तक आता है specific absorption rate एक international मानक है radiation मा अपने का इसका जो standard है 1.6 watts per kilo उसको पास किये बिना कोई भी फोन बाजार में नहीं आता भले ही वो इंडिया में बने या इंपोर्ट होकर इंडिया आए भारक की अपनी खुद की lab है इसकी टेस्टिंग के लिए जो 2012 में बनी थी यदि आप पूरा तकनीकी ज्यान चाहते हैं तो department of telecom की website पर जाएं सार value आपको हर mobile के डब्बे और कागजात के साथ लखी मिल जाएगी तीसरा मित जादा RAM मतलब तगली performance बड़ा है तो बहतरे से मित प्रिभावद लगता है लेकिन जब बात smartphone की है तो RAM का अपना RAM को तो आप आसानी से खाली कर सकते हैं कई बार तो एक 6GB RAM वाला phone भी आपके लिए बढ़िया काम करेगा चौथा Bluetooth, GPS, Wi-Fi बंद रखो वरना आपकी battery खतम आपका smartphone अतना smart है कि जब कोई चीज इस्तमाल नहीं हो रही है तो उसको सुला कर रखता है तकनीकी भाषा में कहें तो hibernation में आप जोतना use करेंगे उतनी ही battery और processor पर असर पड़ेगा नहीं इस्तमाल करने पर बस मामुली सा असर होगा पाँछवा, incognito mode और tension खतम ये भी एक बहुत बड़ी अगलत फैमी है आपको लगता है कि आपने incognito mode पर कोई काम कर ले और आप दुनिया जहां के आँखों से बच गए याद रखें कि incognito mode पर जब आप काम करते हैं तो आपकी history और cookies भले ही आपके browser पर record नहीं होते लेकिन internet service provider या internet company ज़रूरत पढ़ने पर इसको बड़े आरान से देख सकती है तो अगली बार जब भी incognito mode पर काम करें तो थोड़ा सो समझ कर कीजेगा चटा, credit card और smartphone को गलती से भी पास न रखें ये भी एक बहुत बड़ा भ्रहम है जिसका सचाई से कोई वास्ता नहीं आपका smartphone किसी भी credit card या debit card की शमता पर कोई असन नहीं डालता अगर ऐसा कुछ होता तो company's के बारे में बताती जैसे की Samsung अपने galaxy fold phone के साथ ये चेतावनी देती है कि debit credit card को इस phone से दूर रखें साथवा, यदि phone गर्म हो रहा है तो वो खराब है ये ब्रम तो शायद उस शैतान बच्चे ने फैलाया होगा जिसको game खेलने नहीं मिला जोक सपार्ट आमतोर पर powerful graphics वाले game खेलते हैं फिल लगातार वीडियो देखते समय कभी कबार phone की सथा थोड़ी गर्म हो जाती है कई बार आपने चार्ज करते वक्त भी phone के जादा गर्म होने को महसूस किया होगा सारी बाते नॉर्मल है phone के गर्म होने का उसके खराब और अच्छे होने से कोई संबन नहीं है हाँ यदि आपका phone किसी भी परस्तिती में जरुरत से जादा गर्म हो रहा है पर आपके call की quality अच्छी नहीं है network speed भी slow आ रही है संबव है कि आपके साथ भी ऐसा हुआ हो पूरे निंडे का मतलब है मस्बूत network signal पर network तो एक phone tower से आता है किसी भी समय उस tower से कई लोग connect हो सकते है तो network speed इसी बात पर निर्भर करेगी यानि जादा लोग तो धीमी speed नवा प्ले स्टोर से आप डाउनलोड किया है तो safe ही होगा इस ब्रह्म ने ना जाने कितनों का नुक्सान कर दिया होगा वैसे गूगल खुद ही अपने प्ले स्टोर पर कड़ी नजर रखता है लेकिन कई बार कुछ बदमाश developers घुसी जाते है ऐसे किसी आप का सबसे बड़ा उधार on whatsapp के तमाम dummy apps है जिनको लाखों लोगों ने डाउनलोड कि और अपनी जानकारी साचा की whatsapp को आखिरकार चेताब नहीं देनी पड़ी तब जाकर ये apps डिलीट हुए अब जब भी कोई app डाउनलोड करें तो जाच पर रख लें इन सवालों का जवाब जूढे developer कौन है, क्या rating है, update आते हैं या नहीं और app के नीचे दिये comments को भी भ्यान से पड़ें और दसवा, app को use करके बंद कर देना चाहिए ये हरकत तो हमारी एक तरह से आदत बंगे कि आप use किया और बंद कर दिया smartphone की smartness पर संधे कर रहे हैं आप आपका phone जानता है कि आप app को use नहीं कर रहे हैं तो उसको थपकी मार कर सुला देता है और जब जरूरत तब पटाक से चालू आपको बंद करके जब आप फिर चालू करते हैं तो पूरी प्रक्रिया शूनने से शुरू होती है जिससे उल्टा phone के प्रसेसर पर असर पड़ता है आपके लिए तमाम जानकारी लाए हैं हमारे साथ ही सूरेकांत मेरा नाम है दव्यांशी देखते रहिए दीलललन टौ शुक्रिया